अगर आप फ्लाई कर रहे हैं विद इन यूनाइटेड स्टेट्स या यूनाइटेड स्टेट्स आ रहे हैं या विद इन स्टेट्स और आप पानी लिक्विड, सही ना, वो चाहे परफ्यूम की शक्ल में हो या पानी इस तरह लिक्विड हो, कोई जूस हो, कोई भी चीज़ है, तो you are not suppose to take it in the plane, सही है ना। आप जहाज़ में पानी लेके नहीं बैठ सकते, यानी अगर मैं ये पानी की बॉटल लेके बैठ जाऊँ तो वो एक लिमिट से ज़्यादा मुझे, यानी अमूमन पानी लेके नहीं बैठना है। तब इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब ये है कि कोई एक्सटर्नल वाटर किस तरह कि अगर <clears throat> जो आखिरी फाइनल सिक्योरिटी नहीं होती जिसमें जूते वूते सब उतरवा लेते हैं, बिल्कुल फाइनल जब स्कैन करते हैं आपको, वहाँ से वाटर नहीं लाने जाता। हाँ, उसके बाद अंदर मैकडोनल्ड है, उससे आपने पानी वगैरह जूस वगैरह ले लिया, वो तो आप ले जा सकते हो, सही है ना। अच्छा, आज की वीडियो जो है it's once again very interesting और बहुत सारी पॉजिटिव बातों के बाद लोगों ने कहा था ना कि ज़रा एयरपोर्ट की बात करें, कराची, ये मेरे कराची विज़िट की बात मैं कर रहा हूँ। अच्छा, मुझे चार दफ़ा इस विज़िट में चार दफ़ा एयरपोर्ट का एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि going from United State to Pakistan and then back दो दफ़ा ये हो गया, और फिर मैं दुबई भी गया था बीच में on my visit to Pakistan, तो दो दफ़ा ये, और बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के एक्सपीरियंसेस हुए। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है <clears throat> कि अब ये भी सुन रहा है वो मेरा बेबी, कम ऑन। अच्छा, <clears throat> सबसे पहली बात तो ये है कि देखिए जो एयरपोर्ट होता है ना, वो किसी भी मुल्क का एक इमेज होता है ना, कि जब आप एंटर होते हो तो ज़ाहिर है फिर मॉल्स भी हैं और रेस्टोरेंट्स भी हैं, सारी चीज़ें हैं और लोग भी हैं, कल्चर है, वो सब बहुत सारी चीज़ें इमेज होती है। लेकिन एयरपोर्ट जो होता है ना, वो पहली चीज़ होती है कि पहला फर्स्ट आपका इंप्रेशन क्या होता है। अच्छा, अब मज़े की बात यह है कि, और मैं कहता हूँ कि चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बुरी हों तो अच्छी लगती हैं, सही है ना, कि जैसे पहले बंदा आया कि यार एयरपोर्ट सबसे अच्छा होना चाहिए, फिर थोड़ा आगे बढ़े ट्रैफिक बुरा लगा, फिर कहीं मॉल में कहीं ये वो थोड़ा बहुत आहिस्ता आहिस्ता बुरा लगा। लेकिन Karachi Airport की क्या ख़ास बात है, ज़बरदस्त, हमेशा यही होता है। जैसे मैंने आपको अपना पूरे ट्रिप पे दो चार पाँच वीडियोस बनाई कि मुझे बहुत मज़ा आया, चाहे वो मॉल्स हों, चाहे अपने स्टूडेंट्स हों, फॉलोअर्स हों, लेक्चर्स हों, इवन ड्राइविंग भी हो, कुछ भी हो, सारी चीज़ों में मैंने आपको पॉजिटिव बात है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा मसला नज़र आता है वो एयरपोर्ट पे नज़र आता है। अच्छा, मैं इसको कंपेयर भी नहीं करना चाहता कि कोई यूनाइटेड स्टेट के एयरपोर्ट से Karachi Airport, मैं ये वाला काम तो करता ही नहीं हूँ, आपको पता है, सही है ना। मैं ये नहीं कह सकता कि उस एयरपोर्ट को बड़ा बना दिया जाए या कुछ भी। और वैसे एयरपोर्ट की सिचुएशन इस वक्त ऐसी है कि एक यूनिवर्सिटी से भी छोटा लगने लगा एयरपोर्ट के, जैसे यूनिवर्सिटी होती है ना, और ज़ाहिर है उसके कई ज़ाहिर बातें हैं, ज़ाहिर है उसमें हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, बहुत सारी चीज़ें, उन सब पर मैं बात करने वाला हूँ। और बड़े इंटरेस्टिंग मेरे साथ कुछ वाक़यात हुए। अच्छा, मैं बच्चों के साथ आया था, तो जैसे ही लैंड किए तो आपको पता है Karachi Airport पे लैंड करते ही फिर वो क्यू वगैरह का सिस्टम तो ख़त्म ही हो जाता है, वो एक गहमा गहमी ये चीज़ें। अच्छा, बच्चों के लिए बड़ी एबनॉर्मल थी क्योंकि लोग चिपके हुए हैं। अब कुछ लोग ये भी कहते हैं कि नहीं नहीं हमें डिस्टेंस रख के खड़ा होना चाहिए, जैसे टेक्सास में लोग होते हैं कि भाई छः छः फीट दूर खड़े या चार चार फीट दूर खड़े। और भाई टेक्सास तो बहुत बड़ा है भाई, सही है ना, उसका एयरपोर्ट तो बहुत बड़ा है, यानी उसमें तो पूरा कराची ख़त्म हो जाए, इतनी तेज़ गाड़ी भागती रहेगी एयरपोर्ट में। तो इस बात को मैं मानता हूँ कि नहीं, एयरपोर्ट छोटा है, लोग ज़ाहिर चिपक के ही एक दूसरे के साथ खड़े होंगे, और वहाँ का हमारा कल्चर भी ऐसे ही कि एक दूसरे को ज़रा झांकना ताकना, महिलाओं को देखना, ये नॉर्मल है, सही है ना। तो मैंने बच्चों को भी समझाया कि भाई दिस इज़ समथिंग नॉर्मल. खैर जैसे तैसे करके वो जो एयर आप पासपोर्ट वगैरह अपना दिखाते हो। सबसे अहम चीज़ जो मुझे लगी वो है, और मैं पहले भी कई दफ़ा बात कर चुका हूँ, वो है people. I am not talking about the infrastructure, it's about the people, it's about the process. कि लोग जो थे वो बाकायदा, यानी उनके चेहरों पे मुस्कुराहट नहीं थी, जो कि एक मुस्कुराहट होनी चाहिए कि वेलकम होम बोले या कोई भी चीज़ ऐसी कोई नहीं, बल्कि बच्चों को भी ज़रा डांट के कैमरे में देखें उस बिल्कुल टोटल गुस्सा। तो खैर ये चीज़ दिस इज़ नॉर्मल. फिर वही भागता के बैग वैग लो के ओवरऑल what ever. अच्छा, ज़्यादा इंटरेस्टिंग वो रहा जब मैं दुबई, अच्छा उसके बाद जब आप एक दफ़ा एयरपोर्ट से निकल जाते हो फिर तो आपका अपना शहर होता है, और मैंने आपसे बताया भी कि सब कुछ पॉजिटिव है, सब अच्छा है, फिर तो कोई मसला नहीं है। और ज़ाहिर है जिनको बुरा लगता है वो एक अलग बात है, वो एक अलग डिबेट है, लेकिन मैंने आपसे वो पॉजिटिव बात की। अच्छा, फिर मुझे जाना था दुबई, हमारा एक मीटअप था कॉलेज का, के फॉलोअर्स से मिलना था, अपने स्टूडेंट से मिलना था, सारी चीज़ें। तो मेरी अमूमन आदत ये है कि जब तक कुछ काम अपनी काबिलियत से हो जाए ना वो अच्छा है, यानी किसी किस्म का कोई प्रोटोकॉल नहीं होना चाहिए एयरपोर्ट पे, ये मेरी अपनी सोच है। ऑल्दो कोई इशू नहीं होता, लेकिन ज़ाहिर है मैंने जैसे उतरते हुए भी कभी प्रोटोकॉल नहीं लगाया। कोई अफसर हैं जानने वाले होते हैं, वो देख भी लेते हैं तो मैं उनको बोलता हूँ ठीक है यार, थोड़ी सी तो लाइन हो जाएगी। अच्छा, इसी तरह मैं जब दुबई भी जाने लगा, मैं था मेरे साथ मुस्तफ़ा, अच्छा बाकी टीचर जो थे वो अलग फ़्लाइट में आ रहे थे, हम दोनों एक साथ जा रहे थे, और हमने एक सस्ती एयरलाइन बुक की हुई थी क्योंकि मेरी अमेरिका में रहते हुए आदत हो गई बजट एयरलाइन की, तो मैंने कोई पचास हज़ार रुपये बचा भी लिए थे, तो फ्लाई दुबई में हमने सफ़र कर लिया, जो कि मुस्तफ़ा बहुत नाराज़ था उससे। खैर एनीवेज, तो जब हम एयरपोर्ट पहुँचे, मुझे पहले ही कहा हुआ था दोस्तों ने कि यार हम लोग तुम्हारा प्रोटोकॉल लगवा देंगे। मैंने कहा कुछ नहीं, मेरे दिमाग में ये था कि यार जाएंगे हो जाएगा सर। अच्छा, मुस्तफ़ा का उसको कार्ड वार्ड भी मौजूद था कि वो जिससे वो डायरेक्ट बाहर से ही आपसे ले लेते हैं लगेज वगेज, और वो फाइव स्टार होता है। खैर वो क्या फाइव स्टार सर्विस थी, जैसे ही पहुँचे उसने बस बैग उठा के रख दिया। मुझे आदत है अपना बैग खुद उठाने की, उठा के भाई उस पर ही रखना है ना बेल्ट पे। अच्छा, जब बेल्ट पे रख दिया तो मैं देख रहा हूँ कि पता नहीं क्या उसने वो बाद में बैग खुलवाया और बैग के ऊपर ज़ोर ज़ोर से उसने चढ़ चढ़ के देखा कि क्या हो रहा है भाई, यानी वो चेक करना शुरू किया कि उसके अंदर क्या है, यानी कोई एक्सरे वगैरह मुझे तो नहीं नज़र आया, रादर देन वो अपने हाथों से ही चेक कर रहे थे कि ये क्या चीज़ें हैं। उसने मेरी शक्ल भी देख ली थी कि मैं थोड़ा मुस्कुरा भी रहा था उसको देख के, तंजिया मुस्कुराहट जो थी, लेकिन एनीवेज हो गया। अच्छा, उसके बाद जो पासपोर्ट वाली लाइन थी वो इतनी बड़ी लाइन थी, इतनी बड़ी लाइन थी, और वो बंदे आगे इतना स्लो काम कर रहे थे जिसकी कोई हद नहीं, यानी कम से कम एक डेढ़ घंटा इस तरह उन्होंने लगा दिया। अच्छा, जब लोग, ज़ाहिर है वो तबका भी सारा वो दुबई जाने के लिए अमूमन लोग काम करने जा रहे होते हैं, एक मजदूर तबका भी जा रहा होता है, सब लगे हुए, उनको यही नहीं पता कि पहले बोर्डिंग पास लेना है और उसके बाद पासपोर्ट पे आना है। तो जो डेढ़ डेढ़ दो दो घंटा लाइनों में लगे वो उससे पूछ रहे हैं, जब वहाँ पहुँच रहे हैं तो बोला जी ये बोर्डिंग पास, ये पासपोर्ट, उसने कहा बोर्डिंग पास तो ले लो। तो मुझे लगता है कि प्रोसेस को चेंज होना बहुत ज़रूरी है कि जब एक दफ़ा बंदा एयरपोर्ट में एंटर हुआ तो उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं होना चाहिए but to go to the boarding pass. Boarding pass के बाद उसके बाद लाइन जानी चाहिए। हमारे यहाँ पूरा खुला पड़ा होता है, या तो आप फ्रीक्वेंट ट्रैवलर होते हो तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, मज़े की बात यह कि जब हम उस ऑफिसर के पास पहुँचे तो उसने हमसे पूछा कि आपके पास इतने हज़ार डॉलर हैं। पहले तो मसला होता था कि इतने डॉलर लेके नहीं जाने हैं, एक लिमिट होती थी। अब तो बोलते हैं भाई इतने सारे डॉलर आपको लेके जाने हैं क्योंकि वरना दुबई वाले आपको आउट कर देंगे। तो कोई मेरा ख्याल है तीन हज़ार दिरहम या पाँच हज़ार दिरहम की, खैर वो सब थे। वो हमें पता क्या बातें सुनाने लगा, वो कहने लगा तुम जैसे लोग वहाँ जाते हो और वहाँ जाके आप लोग भीख मांगते हो और वहाँ रह जाते हो। उसको ये भी समझ नहीं आ रही कि मैंने गुची का बैग लगाया हुआ है, मैंने हार्ले डेविडसन की शर्ट पहनी हुई है। मैं और मुस्तफ़ा एक दूसरे को देख रहे हैं कि भाई क्या बातें कर रहा है। मज़े की बात है कि खाना पूरी इतनी सारी, इतने सारे डॉक्यूमेंट्स प्रिंट हुए हुए। फिर बोला कि और फोटो कॉपीज़ करा के आओ। फिर मैं गया हूँ, वो तो खैर हो गया, लेकिन उसके बाद जाके फिर मैं और फोटो कॉपीज़ करा, यानी पता नहीं मैं दुबई जा रहा था या मैं कोई पता नहीं प्रॉपर्टी ख़रीद रहा था या मैं प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स को आगे पीछे करा रहा था, क्या चक्कर था, ये भी सुन रहा है। अच्छा, अब चक्कर ये है कि उसने बाकायदा हमसे इतनी फ़ोटो कॉपीज़ करवाई हैं, वीज़ा की, इसकी, टिकट की, पच्चीस सौ फोटो कॉपीज़, यानी इतना पेपर वर्क, जो काम एक बार कोड और स्कैन उस पर होना चाहिए था, तो प्रोसेस वो बड़ा मुझे। खैर एनीवेज, जैसे तैसे करके दुबई पहुंच गए। उधर भी बड़ा इंटरेस्टिंग रहा। फ्लाइट में लोग ऐसे बैठे हुए थे कि वो ऐसा लग रहा था कि फर्स्ट टाइम ट्रैवलर है। तो जब हमारा जहाज़ उतरा तो वो जहाज़ हर दफ़ा ऐसा नहीं होता कि वो कनेक्ट हो जाए, वो तो एमिरेट्स होता है, तो उसके पैसे भी ज़्यादा देने होते हैं। हमने सस्ती एयरलाइन कराई हुई थी, तो वो कनेक्ट तो नहीं होता ब्रिज के साथ, तो उसने हमें वही पुराने स्टाइल से रोका और फिर आके वो एक स्टेयर केस लगी और उससे हम उतरे। और फिर एक बस आती है जो आपको ले जाती है दुबई में, जो इमिग्रेशन तक, तो वहाँ उतरे तो वहाँ एक बंदा है ना, कुछ ऐसे बंदे भी थे, वो उतर के बोले ये बस शारजा जाएगी। उसने कहा वो पहले बैठ तो सही, इमिग्रेशन तो करा ले। यानी उसको उतरते ही जहाज़ से उतर के लगा कि यहाँ से शारजा या वो अजमान इधर उधर जाएगी। तो खैर बहुत सारी कॉमेडीज़ ऐसी हो रही थी। खैर एनीवेज, दुबई का ट्रिप हुआ। दुबई के बाद हम वापस फिर कराची आए। जब फिर कराची आए तो ऐसे लोग भी मौजूद थे जो बगैर पासपोर्ट के थे। तो मैं बड़ा हैरान था, वो उससे बोल रहा था इसके पास तो पासपोर्ट ही नहीं है। जब इमिग्रेशन होने लगी तो तो मैंने उससे पूछा कि बगैर पासपोर्ट के दुबई से पाकिस्तान आ तो कैसे गया? उसने कहा उसको डिपोर्ट कर दिया होगा, ये वजह होगी। खैर एनीवेज, आप लोगों ने मुझे देखा था यहाँ पर बड़ा इंटरेस्टिंग एक वाक़या हुआ मेरे साथ। आपने मेरी एक स्टोरी देखी थी कि मैंने अलमराई का दूध लिया था दुबई से, सही है ना। अच्छा, जो मैंने दुबई से दूध लिया ना, तो मुझे बड़े टाइम बाद, मैं बारह साल बाद दुबई गया था, तो मैंने जब वो दूध लिया तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा यार फुल ऑफ फैट दूध है वो, तो मैंने थोड़ा बहुत पी लिया था। उसके बाद बाकी मैंने जहाज़ में सफ़र कर लिया। अभी मैंने आपको बताया कि यूनाइटेड स्टेट में जब आप सफ़र करते हो तो you can not travel with liquid, लेकिन मैंने पाकिस्तान में देखा कि आप लिक्विड लेके जा सकते हो। दुबई में मैंने देखा उन्होंने भी हमें नहीं रोका, पानी की बोतल भी थी मेरे साथ और ये सारी चीज़ें आपके हैंड कैरी में मौजूद होगी, सही। तो मेरे साथ दूध वापस भी आ गया, तो आधा पौना दूध मौजूद भी था। जब मैं यहाँ उतरा हूँ तो यहाँ पर आके उन्होंने बाकायदा एक दो ऑफिसर तो ऐसे तो उन्होंने मुझे कहा कि हम आपकी वीडियोस देखते हैं। मैंने कहा चलो थैंक यू, लेकिन उसके बाद बोला ज़रा आप आगे आ जाएँ, ज़रा बैग भी खुलेगा। तो बैग जब खुला तो मुझसे पूछने लगा कि भाई ये बॉटल क्या है और ये वो। मैंने कहा भाई ये दूध है। खैर एक ऑफिसर मुझसे ये भी पूछने लगा कि क्या बाहर मुल्कों में दूध जो है वो बॉटल में दिया जाता है? मैंने कहा हाँ बॉटल में बिकता है भाई दूध, सही है ना। यानी ऐसे सवाल भी मुझसे हो रहे थे, टोटल ग्लोबल इमेज चल रहा था। अच्छा ये सब हुआ। जब मैं ये सब कुछ लेके बाहर निकलने लगा मैं और मुस्तफ़ा, तो एक खातून हमसे पूछने लगी, वो हमारे बराबर में ही बैठी थी जहाज़ में, वो हमसे पूछने लगी कि यार ये अजीब बात है, आप लोग को तो हार्ड लिकर ले जाने दी, यानी जो शराब है आप लोग को ले जाने दी, हमें तो नहीं ले जाने दी। मैंने उससे कहा भाई हम बच्चे हैं, ये दूध है हमारे हाथ में, ये दूध की बोतल है, ये शराब की बोतल नहीं है। खैर एनीवेज, यानी इस किस्म की कॉमेडीज़ भी हो रही थी। सबसे ज़्यादा जो सिचुएशन बनी वो ये बनी कि जब हम वापस आने लगे।
Going from Karachi to United States Qatar Airways थी। मैंने इतना रश कभी नहीं देखा। अच्छा ये बड़ी लर्निंग भी है। इतना रश इतना रश एयरपोर्ट पे कि यानी आप वो जो है ना, वो गाड़ी भी नहीं पार्क कर सकते। तो मैं तो पहले ही समझ गया था। मुस्तफ़ा मुझे कहने लगा, नहीं नहीं तो यहाँ से फाइव स्टार लाउंज होगा। मैंने जाके देखा, मैंने कहा फाइव स्टार लाउंज पे भी पागलपन हुआ है। जैसे गाड़ियाँ चलती है ना कराची में, यूँ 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 यूँ, ऐसे लोग रोड तक भरे हुए। मैंने कहा, ये तो अंदर ही कैसे जाएंगे? हम तो तीन चार घंटे पहले आए हुए हैं, कैसे होगा ये काम? अब खैर मैंने तो जंप मार दी गाड़ी से और जल्दी जल्दी, और दस बारह बैग थे हमारे साथ, सारी चीज़ें, दो गाड़ियाँ थी। मैंने कहा तुम अपनी गाड़ियों की पार्किंग वार्किंग सब छोड़ो, मुझे जल्दी जल्दी बैग देना शुरू करो। और मैंने वाइफ को, बच्चों को लगा दिया। अच्छा बच्चे भी एक महीने में फुल ट्रेंड हो गए थे। पहली दफ़ा जब उतरे थे एयरपोर्ट तो बड़ा मसला हो रहा था, लेकिन अब ऐसा था कि दो दो तीन तीन बैग चला रहे हैं एक साथ, भाग रहे हैं। मैंने कहा एक इंच भी आपको जगह नहीं देनी, अगर आपने लोगों को रास्ता देना शुरू कर दिया तो यहाँ तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है ना रास्ते का, ऐसा तो हो नहीं सकता। जैसे मिसाल के तौर पे आपको पता है जो लोग गाड़ी चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, कि रास्ता देने का हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट नहीं है, और जो कि ठीक बात है कि आपको रास्ता निकालना पड़ता है कुछ भी करके। ये कोई यहाँ इस तरह माहौल नहीं है कि जी स्टॉप का साइन है तो मैं रुक जाऊँगा और इसका राइट है और उसका राइट, राइट वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, निकालना पड़ता है, जो जनरल बात है, सही ना, इसमें बुराई भी कोई नहीं है। वहाँ भी ऐसे ही हो रहा था। अच्छा सामान उठाने के लिए कोई कुली पोर्टर कोई नहीं था। अच्छा ट्रॉली थी, ट्रॉली भी नहीं थी। अब आप सोचें दस बारह बैग हैं और मुझे लग रहा था पता नहीं क्या होगा फ्लाइट ये वो। अब बच्चे खैर हेल्प कर रहे हैं, ये तीन बैग चला रहे हैं, मैं दो तीन बैग। और वंस अगेन आपका ये वाला माहौल है वहाँ, वहाँ तो आप ये दिखा भी नहीं सकते कि भाई ये इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक टिकट है, सारी फिजिकल टिकटें हैं, पासपोर्ट। अच्छा अभी कितने लोग हैं, चार लोग हैं, अच्छा कोई भी चार आ जाओ। वो वाला माहौल चल रहा था बाहर, इतनी मुश्किल से खैर जैसे तैसे करके किसी तरह एंटर हुए। अंदर गए तो अंदर माहौल बिल्कुल अलग, क्योंकि कई दफ़ा स्कैनिंग होती है। अब फिर बैग चढ़ाओ और फिर आगे मैंने देखा तो वही वाली मुझे लाइन याद आ गई, वो जो जब दुबई गया था, ह्यूज लाइन, उधर बोर्डिंग में, इधर उधर, बच्चे ही परेशान। मैंने कहा क्या करूं, फिर ज़ाहिर एक नंबर मिलाया, जो कि एक नंबर मेरे पास होता है मोबाइल में, ख़ास नंबर, वो नंबर मिलाया तो एक फरिश्ता नाजिल हुआ और फिर सारा काम एक मिनट में हो गया, जो कि मेरी फितरत और इस तरह नहीं है, मैं चाहता नहीं, मेरी आदत नहीं है इस तरह, लेकिन अब क्या करूँ, माहौल इतना ख़राब हुआ हुआ था। मैंने इतना ख़राब माहौल आज से दस बारह साल पहले एक दफ़ा देखा था जब मैं अपनी बहन को ड्रॉप करने आया था। इतना ट्रैफिक बाहर रोड तक, समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है, यानी एक अजीब गहमा गहमी हो रही है, वो ऑफिसर भी परेशान है और कैसे स्कैनिंग होगी है वो। खैर एक नंबर डायल कर दिया, फरिश्ता आ गया, फरिश्ते ने सारा काम कर दिया, फिर एक ही मिनट में सब हो गया। फिर बोर्डिंग टिकट ये वो फलां, फिर जाने बस जहाज़ में बैठे सर, कोई मसला नहीं है। यानी वो जो फिर वो लगेज क्या होता है और वज़न क्या होता है, फिर कुछ भी नहीं। तो बच्चों के लिए ये भी एक बड़ी लर्निंग थी कि ऐसे भी होता है फरिश्ता, जिस तरह यहाँ यूएस में होता है ना, नाइन वन वन डायल करें तो यहाँ से भी हेल्प आएगी, यहाँ से भी आएगी, वरना आसमान से हेल्प आएगी, हेलीकॉप्टर उतरेंगे, कुछ भी होगा, तो वहाँ भी इसी तरह हेल्प होती है फिर। लेकिन अमूमन इस तरह नहीं। खैर मुझे जो ओवरऑल एयरपोर्ट के लिए लगा वो यही है कि एयरपोर्ट को अगर बना दिया जाए तो तो बहुत ही बड़ी बात है, क्योंकि आप देखें शहर भी तीन साढ़े तीन करोड़ लोगों का शहर है, फिर प्लस लाहौर में ये जो स्मॉग वगैरह ये चीज़ें होती हैं तो उसके ही बहुत लोग इधर आके ट्रैवल करते हैं। तो अब ऐसा लग रहा है कि अब ये वसाइल जो है ना, ये ये जो एक ये बड़ा लिमिटेड हो गया है जहाँ ये जो हमारा एयरपोर्ट है। पहले बचपन में जब ट्रैवल करते तब ऐसा लगता था कि बड़ा खुला कुशादा सब है, लेकिन अब ऐसा नहीं लग रहा है, अब लोग भी बहुत ज़्यादा हो गए। फिर उसके बाद ज़ाहिर है।
फ़्लाइट्स भी हैं, लोग, लोगों की इमिग्रेशन भी बढ़ गई, लोगों के जो रिलेटिव्स वगैरह हैं ये सारे भी बाहर रहने लगे, तो मूवमेंट ज़्यादा हो गई है। ऑल्दो हालात इतने अच्छे नहीं कि इतनी मूवमेंट भी हो रही हो, लेकिन फिर भी एक लोकल मूवमेंट तो है ना, फिर लोकल ट्रैवलर्स भी हैं, इंटरनेशनल ट्रैवलर्स भी हैं। तो मुझे ऐसा लगा, तो अगर तो ये एक, एक तो एडवाइस यही है कि पूरा उठ के शहर से थोड़ा दूर ही चला जाए और थोड़ा बड़े बड़े पैमाने पे बन जाए। लेकिन अगर इतने वसाइल नहीं हैं तो फिर एक अलग गुफ्तगू है, लेकिन कम अज़ कम लोग जो हैं और प्रोसेस, कि फालतू बातें भी ना हो और प्रोसेस जो है वो स्मार्ट होना चाहिए, सही है ना। हम ये कंपैरिजन तो नहीं कर रहे कि जहाँ पर पूरे पूरे जहाज़ स्कैन हो जाए, इसलिए आप देखिए ना, पाकिस्तान से फ़्लाइट कोई भी यूनाइटेड स्टेट्स डायरेक्ट नहीं जाती, पाकिस्तान से कोई फ़्लाइट डायरेक्ट यूनाइटेड स्टेट नहीं जाती, पाकिस्तान से जाएगी दुबई और फिर दुबई से, अच्छा इवन पाकिस्तान से जाएगी कतर, पाकिस्तान से जाएगी टर्की, ये वो वहाँ तक भी सिक्योरिटी नॉर्मल होती है ना, जैसे होती है पानी भी ले जाओ ये सब कुछ। लेकिन जैसे ही आप कतर एयरपोर्ट पर उतर गए, उसके बाद अगर आप जा रहे हो किसी और मुल्क, I don't know, फिर तो नॉर्मल है सिक्योरिटी। लेकिन if you are going to United States, उसके टर्मिनल, उसके गेट्स ही अलग हैं और उसकी सिक्योरिटी अलग है। बाकायदा उस पर लिखा होता है उन लोगों पे कि वो कतर एयरपोर्ट वाली सिक्योरिटी नहीं, वो अमन खास, वो लिखा होता है प्राइवेट सिक्योरिटी। और वो फिर जिस तरह आपको चेक करते हैं वो एक नेक्स्ट लेवल चेकिंग है, सही है ना, क्योंकि उसके बाद फिर चेकिंग है नहीं। उसके बाद बल्कि वो जब आपको एंटर कर देते हैं ना एक रूम में, उसमें रेस्ट रूम भी नहीं होता, वॉशरूम कोई नहीं, उसमें पानी नहीं है, कुछ भी नहीं है, क्योंकि अब वहाँ से आपने जहाज़ में बैठना है, अब आप हमारी यूँ समझे कि हिफाजत में आ गए। और उसके बाद जब आप लैंड करते हो, for example you landing या डैलस या एल ए, जो भी, जैसे मैं इधर डैलस लैंड हुआ, पूरा जहाज़ स्कैंड है, फिर उसके बाद कोई चीज़ भी उसने नहीं पूछी, यहाँ तक कि उसने पासपोर्ट भी नहीं देखा, फिर फिर उसने कोई आपका हरा पत्ता या पासपोर्ट या कोई चीज़ उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, फिर सिर्फ आपने उससे आंख मिलानी है, उसने आंख देखनी है एंड गो, कुछ भी नहीं। इसका मतलब full total full proof security हो चुकी है पीछे, और जहाज़ पूरे स्कैन हो गए, सामान कोई स्कैनिंग वगैरह कुछ भी नहीं, निकालें और जाएं, सारा काम हुआ हुआ है पीछे। इसीलिए अब आप देखिए ना कि वो कैसे ट्रस्ट कर सकते हैं उस सिक्योरिटी पे, जिस सिक्योरिटी में मैं आपको बता रहा हूँ कि हम नंबर डायल करें तो चलें भाई आप भी चले जाएं, जहाँ पर पासपोर्ट का कोई पता नहीं है, जहाँ पर बस वो बैग को इस तरह देखा जा रहा है कि जी तोड़ मड़ोड़ के, तो उस सिक्योरिटी पे रिलाई नहीं किया जा सकता, जो सीधी जायज़ सच बात है, सही ना, इसमें कोई बुराई भी नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूव होंगी चीज़ें। लेकिन ये है कि इसमें अभी बहुत कुछ, अभी बहुत सारे फ्लॉज हैं। लोग पहले कहते तो थे, पहले मैं भी नहीं समझ आती थी कि यार क्यों डायरेक्ट नहीं जाने देते, तो अब समझ आ रही है कि हाँ भाई डायरेक्ट नहीं जाने देंगे ना, जहाँ दूध की बोतल भी शराब लगने लगी और जो सात पैसेंजर बैठे हैं उनको लिकर लगने लगी है। खैर एनीवेज, तो मेरा कहना है कि एक तो प्रोसेस वो थोड़ा सा स्मार्ट हो, और दूसरा पीपल, लोग जो हैं वो थोड़े से स्मार्ट हों, थोड़े फ्रेंडली हों, थोड़े ट्यून हो, थोड़े ट्रेंड हो, ये बहुत ज़रूरी है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें and you have a great day now. Thank you.